आजकल बहुत सारे लोगों के cash withdrawal पर TDS अमाउंट कट जा रही है। बहुत सारे लोग मुझसे ये सवाल पूछ रहे हैं कि सर मैंने इतने रुपए की withdrawal की थी अपनी अकाउंट से और उसके बाद मेरी इतने रुपए की TDS कट गई है। तो इसके बारे में मैंने पहले भी अपनी चैनल में एक वीडियो बनाई थी लास्ट ईयर। आप लोगों ने शायद उस वीडियो को इतनी अच्छी तरह से नहीं देखा, इसीलिए आपको शायद पता नहीं। Income Tax ने एक नई सेक्शन के थ्रू यहाँ पर TDS की डिडक्शन को ऐड कर दिया है cash withdrawal की, और यहाँ पर एक लिमिट भी सेट कर दिया था। और ये जो लिमिट सेट किया गया था ये सेट किया गया था लास्ट ईयर ही, यानी कि 1 जुलाई 2020 से ही ये जो TDS की डिडक्शन है वो शुरू हो गई थी। लेकिन शायद बहुत सारे लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा होगा और बहुत सारे लोगों को शायद पता नहीं होगा क्यों ये TDS कट रही है, कितने अमाउंट पर कट रही है और किस मतलब किस इंटरेस्ट के हिसाब से कट रही है। तो आज के वीडियो में मैं फिर से आपको एक बार फिर से बता देता हूँ सरल शब्दों में विद एग्जाम्पल कैसे हम अपनी TDS को कटने से बचा सकते हैं और आखिर कितने रुपए पर जो 194N के तहत अभी जो TDS डिडक्शन हो रही है और वो कैसे हो रही है। तो आज की वीडियो को देखकर मुझे लगता है आपके सारे डाउट्स अभी क्लियर हो जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Biraj और आपका स्वागत है मेरे चैनल biraj ki baatein में। तो चलिए आज की वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं आखिर क्या है ये section 194N of income tax act 1961। 1 जुलाई 2020 को ही section 194N की धारा को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लागू कर दिया था और ये सिंपल ये एक ऐसी धारा है जिसके थ्रू TDS डिडक्शन हो जाया करेगी। यहाँ पर जो TDS डिडक्शन है वो cash withdrawal पर रखा गया है और ये जो cash withdrawal है उसकी भी जो डिडक्शन है वो इस बेसिस पर रखी गई है कि जो भी व्यक्ति cash withdrawal कर रहा है, चाहे वो savings account हो या फिर करंट अकाउंट हो, वो एक इनकम टैक्स फाइलर है या फिर नहीं। अगर कोई व्यक्ति इनकम टैक्स फाइलर है तो उनके लिए अलग से नियम है और अगर एक व्यक्ति इनकम टैक्स फाइलर नहीं है तो उनके लिए अलग से यहाँ पर नियम रखे गए हैं। यहाँ पर अलग से जो इंटरेस्ट रेट है TDS की वो रखी गई है। तो अगर एक ऐसा व्यक्ति है जिन्होंने पिछले तीन साल तीन सालों तक अपनी टैक्स फाइल नहीं की है तो उनके लिए जो इंटरेस्ट रेट है वो काफ़ी ज़्यादा है। और अगर एक ऐसा व्यक्ति है जिन्होंने अपनी इनकम टैक्स फाइल रेगुलर कर रखी है पिछले तीन सालों से तो उनके लिए इंटरेस्ट रेट काफ़ी कम रखी गई है। तो सबसे पहले जान लेते हैं अगर एक कोई भी व्यक्ति जो जिन्होंने तीन सालों तक जो अपनी इनकम टैक्स फाइल की है तो उनके लिए क्या क्या यहाँ पर नियम धैर्य किए गए हैं। Section 194N के तहत अगर एक ऐसा व्यक्ति जिन्होंने रेगुलरली अपनी इनकम टैक्स फाइल की है पिछले तीन सालों तक, ती-, तीन फाइनेंशियल ईयरों तक, तो उनके लिए जो रेस्ट्रिक्शन रखी गई है वो रेस्ट्रिक्शन रखी गई है cash withdrawal की 1 crore तक। मतलब 1 crore तक की cash withdrawal, चाहे वो savings account हो या फिर करंट अकाउंट हो, उनके पेन के अंदर वो चाहे किसी भी Bank में हो, एन बी एफ सीज में हो या फिर पोस्ट ऑफिस में हो या फिर कोऑपरेटिव Bank में हो, तो उनके पेन के अंदर जितनी भी cash withdrawal हो रही है तो वो अगर 1 crore रुपये को क्रॉस नहीं कर रहे हैं तो उनकी कोई भी TDS डिडक्शन नहीं होगी। लेकिन 1 crore से ऊपर की अगर वो cash withdrawal कर रहे हैं तो मिला जुला कर तो उनकी जो भी withdrawal हो, जो TDS डिडक्शन होगी वो TDS डिडक्शन होगी, जो भी withdrawal अमाउंट है 1 करोड़ से ऊपर उनकी अमाउंट पर। और यहाँ पर जो TDS rate रखी गई है वो रखी गई है 2%। तो मतलब अगर मैं एक ऐसा व्यक्ति हूँ जिसकी बहुत सारे अकाउंट है, चाहे वो करंट अकाउंट हो, Savings account हो, पोस्ट ऑफिस में भी बहुत सारे अकाउंट है, तो और मेरी जो cash withdrawal है वो सब कुछ मिलाकर 1 करोड़ 10 लाख रुपए हो गई है एक फाइनेंशियल ईयर में, और मैं रेगुलर टैक्स पे कर रहा हूँ, मैं रेगुलर जो income tax file है वो फाइलिंग कर रहा हूँ, तो उस समय जो मेरी 1 करोड़ तक अमाउंट है वहाँ पर मुझे एक भी रुपये TDS पे नहीं करना है। लेकिन जो 10 लाख एक्सेस हो गई है तो वहाँ पर मुझे 2% यानी कि 2000 रुपये मुझे पे करना पड़ेगा एज ए TDS. ये सिंपल है, सिंपल है सिर्फ और सिर्फ जो टैक्स फिलर है उनके लिए। लेकिन अगर कोई एक ऐसा व्यक्ति है जिन्होंने पिछले 3 सालों में कभी मतलब किसी एक साल में अपनी जो टैक्स फिलिंग है उसे छोड़ दिया है, उसकी मिस हो गई है और वो रेगुलर टैक्स फाइल नहीं कर रहे हैं, तो उनके लिए काफ़ी बड़ी मुसीबत की बात है। यहाँ पर section 194N के तहत अगर एक ऐसा व्यक्ति जो रेगुलर income tax फिलर नहीं है तो उनके लिए दो यहाँ पर स्लैब रखे गए हैं। पहला स्लैब रखा गया है 20 लाख तक और जो दूसरा स्लैब रखा गया है वो रखा गया है 1 करोड़ तक। तो यहाँ पर जो नॉन टैक्स फिलर है उन वो अगर 20 लाख तक अपनी जो cash withdrawal है वो कर रहे हैं तो उनको एक भी रुपये TDS के तौर पर पे नहीं करना है। लेकिन अगर वो 20 लाख से ऊपर की cash withdrawal कर रहे हैं और 1 करोड़ से नीचे की कर रहे हैं, मतलब 20 लाख से 1 करोड़ के बीच अगर उनकी cash withdrawal हो रही है तो उनको 2% एज ए TDS पे करना पड़ेगा। और अगर उनकी cash withdrawal 1 करोड़ से ऊपर हो रही है तो उनको पे करना पड़ेगा 5%। तो यहाँ पर मैं आपको एग्जाम्पल देकर समझा देता हूँ। 1 करोड़ 10 लाख रुपये मैंने अपनी जो भी पेन नंबर है उसके थ्रू cash withdrawal कर दी है। तो यहाँ पर मैं एक नॉन रेगुलर टैक्स फिलर हूँ, मतलब मैंने लास्ट 3 सालों में 1 या 2 साल अपनी टैक्स फाइल नहीं की, तो उस समय मेरी जो भी withdrawal अमाउंट होगी 20 लाख से लेकर 1 करोड़ तक, मतलब 80 लाख रुपए तक, यहाँ पर मुझे 2% यानी कि 1,60,000 रुपये एज ए TDS पे करना पड़ेगा। लेकिन 1 करोड़ से 1 करोड़ 10 लाख तो वहाँ पर भी मुझे 5% यानी कि 50,000 रुपये मुझे TDS और पे करना पड़ेगा। तो जो मेरी टोटल TDS अमाउंट हो जाएगी वो अमाउंट हो जाएगी 2,10,000 रुपये। तो ये भी काफ़ी बड़ी एक अमाउंट है जिसको आपको ध्यान में रखना है। मतलब अगर आप एक नॉन टैक्स फिलर है तो आप 20 लाख तक अपनी cash withdrawal करवा सकते हैं, लेकिन उसके ऊपर आपको काफ़ी भारी भरकम TDS पे करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप एक रेगुलर टैक्स मतलब टैक्स पेयर है, रेगुलर टैक्स फाइल कर रहे हैं, तो आपको 1 करोड़ तक कुछ भी चिंता करने की बात नहीं है। तो यहाँ पर ये जो टैक्स withdrawal है ये पैन कार्ड के थ्रू आ जाती है जो cash withdrawal है। तो यहाँ पर Savings account हो या फिर करंट अकाउंट हो या फिर फिक्स डिपॉजिट हो, ये मायने नहीं रखता है। आपके अकाउंट से, आपकी पेन से जो cash withdrawal हो रही है उसको टोटल यहाँ पर मतलब गिना जाएगा, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। तो यही कारण है जिसके वजह से अभी cash withdrawal पर बहुत सारे लोगों की TDS डिडक्ट हो रही है। ये उन लोगों की TDS डिडक्ट हो रही है जो ये एप्लीकेबल जो स्लैब है उनको क्रॉस कर दिया है उन्होंने, और उसके बाद अभी ये जो फाइनेंशियल ईयर है यहाँ पर तो उनकी जो TDS है वो डिडक्ट हो गई।
लेकिन यहाँ पर आपको चिंता करने की बात नहीं है, अगर आपकी एक्सेस TDS डिडक्ट हो गई हो तो आप जो नेक्स्ट ईयर अपनी टैक्स फाइलिंग कीजिएगा तो अपनी TDS को शो कर दीजिएगा, तो आपको अगर मिलना है तो फिर से रिफंड मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको पे करना ही है तो आपको ऐसे भी पे करना था। और ये जो TDS है ये तो सिंपल एक एडवांस टैक्स ही होती है, जो Income Tax जब आप फाइलिंग करेंगे तो उस समय एडजस्टमेंट हो ही जाती है। आशा है इस वीडियो को देखकर आपको कुछ नया इन्फॉर्मेशन मिला होगा, और अगर मिला है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि मेरे ऐसे ही नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.